Hi guys, welcome back to another video of Koshin for you. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में कि pi network का ऑफिशियल ओपन MAINNET LAUNCH कब होगा, कौन सी डेट को होगा। और इसी चीज़ को लेके आज ट्विटर पे ट्रेंडिंग कर रहा है मैनेट करके pi network का, जिसमें पचास हज़ार से ज़्यादा रीट्वीट्स हो चुके हैं और उसके साथ हैशटैग pi network ट्रेंड कर रहा है। और पूरे ऑल ओवर the global आज के दिन हमें pi network हर एक कंट्री के अंदर ट्रेंडिंग होता हुआ देखने को मिला है। और उसके साथ और भी इंफॉर्मेटिव अपडेट्स हैं, जैसे पेमेंट्स के रिलेटेड, प्रमोशन एंड एडवर्टाइजमेंट को लेके, मीटिंग एंड इवेंट्स हो गया, potential to increase in value of Pi network, क्या रीजंस है जिस वजह से पाई की वैल्यूज बढ़ सकती हैं, टैक्सी सर्विसेज की बात करेंगे, इंटरनेशनल अपडेट्स की बात करेंगे। तो बहुत सारा कंटेंट और बहुत सारी न्यूज़ आज की वीडियो के अंदर आप सभी को मिलने वाली है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। एंड डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों अभी सोशल मीडिया पे जिस तरीके से day by day Pi network बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है, उसी तरीके से बहुत सारे स्कैमर्स भी बढ़ चुके हैं। और यहाँ पे आप सभी को एक फ्लोरा वुड करके एक अकाउंट देखने को मिलेगा। यहाँ पे पाई रेट की हम बात करें तो ये बोल रही है कि वन पाई के बिहाफ पे बीस डॉलर मिलेगा, ठीक है, सोलह सौ रुपये इंडियन करेंसी के आसपास आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बात की जाए पेमेंट ऑफ मेथड, कौन से तरीके से आप पेमेंट ले सकते हो, तो यहाँ पे बताया जा रहा है Binance, how many Pi do you have. तो ये जो स्कैमर्स हैं, ये जो रियल पाइनियर्स हैं, उनसे बहुत सारे कॉइन्स ले रहे हैं। मतलब जितना आपके पास होगा उतना ये मांग लेंगे और आपको एक बहुत अच्छा लालच देंगे कि हम आपको इतने डॉलर्स देंगे। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है, be careful, don't let them steal your Pi. अभी आप किसी को भी अपने पाई के कॉइन्स शेयर मत करो, ये मैक्सिमम सारे स्कैमर्स हैं, आपके कॉइन्स भी ले लेंगे और आपको कुछ भी नहीं देंगे। या आपकी जो पर्सनल डिटेल्स होती हैं, मतलब आपको एक लिंक शेयर करेंगे और आपको बोलेंगे कि यहाँ पे आप लॉगिन कर लो, हम आपकी के वाई सी कंप्लीट करा देंगे, हम आपको इतने हज़ारों डॉलर्स दे देंगे। तो बहुत सारे लोग लालच में आके सोचते हैं कि पता नहीं कब तक ओपन MAINNET LAUNCH होगा कि नहीं होगा, हमें अभी इतनी अच्छी वैल्यू मिल रही है तो क्यों ना हम ले लें। बट गाइज अगर आप एक छोटी सी गलती करोगे तो आपका जो पाई अकाउंट है वो बिल्कुल फिनिश हो जाएगा। और अभी अठारह बीस हज़ार से ज़्यादा पाई के जो कॉइन्स है वो बिल्कुल फिनिश हो चुके हैं और बहुत सारे जो पाइनियर्स हैं उनके जो अकाउंट जो हैक हुए हैं या जो भी बर्बाद हुए हैं इसी वजह से हुए हैं। और इस सिचुएशन में पाई को टीम आपकी कोई भी हेल्प नहीं कर पाएगा, तो आप सभी को इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप सभी देखो किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर pi network के प्रमोशंस और एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलते हैं और जो पाइनियर्स हैं सोशल मीडिया पे अपनी फ़ोटोज़ वगैरह पोस्ट कर रहे हैं और दिखा रहे हैं कि हम किस तरीके से pi network को एज अ माइन करते हैं। गाइस अब मैं आप सभी को लेके आ चुका हूं ट्विटर के ट्रेंडिंग पेज पे और यहाँ पे आप सभी देख सकते हो बिजनेस एंड फाइनेंस के अंदर किस तरीके से मैनेज करके ट्रेंडिंग कर रहा है और ट्विटर पे बहुत सारे लोग इसको बहुत तेज़ी से ट्वीट करके ऊपर और ले जा रहे हैं। जैसा कि यहाँ पे पचास हज़ार के आसपास आप सभी को रीट्वीट्स वगैरह देखने को मिलेंगे और उसके साथ अभी pi network करके भी हैशटैग ट्रेंड कर रहा है, जैसा कि मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में ही बताया था। और यहाँ पे आप सभी देखो किस तरीके से सारी चीज़ों की बात की जा रही है। तो इसके अंदर एक इंटरनेशनल जो अपडेट है पाई टैक्सीज को लेके यहाँ पे बताया जा रहा है, wow Pi taxi, we are really looking forward to using this unique service in the future when Pi network open its mainnet. जब pi network का ऑफिशियल आप सभी को ओपन मेनेट देखने को मिलेगा तो उसके बाद आप सभी को जो पाई की टैक्सी सर्विसेज हैं वो भी देखने को मिलेगी। और अभी हाल फिलहाल के अंदर आप सभी को पता है लिमिटेड कंट्रीज के अंदर पाई की टैक्सी सर्विसेज हमें देखने को मिलती है। तो इंडिया के अंदर दिल्ली एन सी आर के अंदर अभी लिमिटेड कैब्स हैं, दो चार कैब्स हैं जो इस चीज़ को सपोर्ट करते हैं। और उसके साथ जो फॉरेन कंट्री है, चाइना हो गया या अदर कंट्रीज हो गई, वहां पर भी हमें लिमिटेड एज अ पाई के टैक्सीज वगैरह देखने को मिलते हैं, जैसा कि आप सभी को पता है। हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप सभी देख सकते हो किस तरीके से pi network की जो शॉप्स हैं, नई नई शॉप्स हैं, वो सब स्टार्ट हो चुकी है। और यहाँ पे आप सभी को जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हैं बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे। और जितने भी आप सभी को इस वाले शोरूम के अंदर जितने भी प्रोडक्ट्स देखने को मिल रहे हैं वो सभी प्रोडक्ट्स को आप इजीली बाय कर सकते हो, वो भी pi coin के बिहाफ में, पाई की पेमेंट के बिहाफ में। और यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको नॉर्मल प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे, यहाँ पे सारे आप सभी को हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि एल ई डी हो गई, एल सी डी हो गई, वॉशिंग मशीन्स हो गई, या और भी डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स आप सभी को देखने को मिलेंगे। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं किस तरीके से pi network ग्रो करेगा, तो क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं उस पॉइंट के बारे में बात करते हैं। Pi coin has a potential to increase in value in the future due to following factors. सबसे पहला है पाइनियर्स कंडीशन। पाइनियर्स कंडीशन क्या है? The system requires users to participate and complete task, creating high demand and value for Pi coin. तो यहाँ पे जितने भी पाइनियर्स होंगे उन सभी को अलग अलग कंडीशंस वगैरह आप सभी को पता है। जिस तरीके से आप सोशल मीडिया पे फोटोज़ वगैरह पोस्ट करते हो, सेम तरीके से आपको यहाँ पे pi network को प्रमोट करना होता है। और भी pi network आप सभी को डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ देता है, टास्क देता है। अगर आप उन सभी टास्क को कंप्लीट करते हो तो आप सभी को और अच्छा पाई की तरफ से रिवॉर्ड, गिफ्ट्स वगैरह देखने को मिलता है। अब हम चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ, ग्रोइंग कम्युनिटी। ये एक ग्रोइंग कम्युनिटी इसलिए बन जाती है क्योंकि हर महीने आप सभी को यहाँ पे देखने को मिलता है कि मिलियंस ऑफ जो पाइनियर्स हैं हर महीने बढ़ते रहते हैं। Our large user community will generate demand for Pi coin and limit its supply, leading to increase value. तो यहाँ पे अभी के टाइम में आप सभी को ये पता होगा जिस तरीके से डे बाय डे, मतलब हर महीने आप देखोगे कि पाई का जो माइनिंग रेट है वो डाउनफॉल में जा रहा है, मतलब डिक्रीज होता जा रहा है।
इसका कहने का सिर्फ एक ही मतलब है, जो पुराने पाइनियर्स हैं जिनके पास जितने pi के कॉइन्स होने वाले हैं उन सभी को ज़्यादा वैल्यूज़ मिलेगी, क्योंकि एक सिंगल जो pi की वैल्यू होगी वो बहुत ही अच्छी आप सभी को यहाँ पे देखने को मिलेगी, जिस वजह से ओवरऑल जिसके पास ज़्यादा होंगे उसको उतना वैल्यूएशन देखने को मिलेगा। और ये सारी चीज़ तभी पॉसिबल होगी जब pi network की ऑफिशियल जो माइनिंग है वो रुक जाएगी और जो इसकी स्कैरसिटी है वो बढ़ना शुरू होगी। क्योंकि बिटकॉइन की भी हम बात करें वो इसीलिए पावरफुल है क्योंकि अब वो लिमिटेड है। कोई भी चीज़ लिमिटेड होती है और उसके बाद उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं, बहुत सारी कंट्रीज़ की हम बात करें या किसी भी एक स्पेशल कंट्री की हम बात करें तो वहाँ पे वो इंक्रीज़ करता है। क्यों करता है? क्योंकि उसकी नीड ज़्यादा है बट क्वांटिटी बहुत कम है, तो ऑटोमेटिकली जो उसका प्राइस है वो बढ़ जाता है। जो तीसरी चीज़ है MAINNET लॉन्च। यहाँ पे ऑफिशियल लॉन्चिंग की बात की जाती है। Transitioning to the mainnet instills stronger trust and confidence thereby boosting the value of Pi coin. जैसे ही आप सभी को ऑफिशियल pi network देखने को मिलेगा अलग अलग एक्सचेंजेस पे, then उसके बाद धीरे धीरे करके उसका जो प्राइस है, सारी चीज़ें मार्केट के अंदर जिस तरीके से परफॉर्मेंस होंगे, डायनेमिक चेंजेस होंगे, उस हिसाब से वैल्यू में चेंजेस आना आप सभी को देखने को मिलेगा। चौथी चीज़ है पोटेंशियल एप्लीकेशंस। यहाँ पे जो हैकटन है इस चीज़ को लेके pi network बहुत काम करता है और यूटिलिटीज़ को लेके भी बहुत काम करता है। इसीलिए pi ने बहुत टाइप ऑफ डिफरेंट एप्लीकेशंस बनाई है, एंटरटेनमेंट की है, फाइनेंस की है, कॉमेडी की है, मतलब हर टाइप की एप्लीकेशंस अभी आप सभी को मार्केट के अंदर देखने को मिलती है। The implementation of useful real world application and services can be enhance the value of potential of Pi coin. तो यहाँ पे जो रियल एप्लीकेशंस है वो आपसे ही पूछा जाता है, मतलब कि जो डेवलपर्स होते हैं वो अलग अलग डेवलपर्स हैं और हर डेवलपर सोचता है कि यार इस टाइप की एप्लीकेशन बनानी चाहिए। कोई सोचता है टैक्सी की एप्लीकेशन बनानी चाहिए, कोई सोचता है एरोप्लेन की एप्लीकेशन, कोई सोचता है टिकट बुकिंग करने की एप्लीकेशन। तो जिसको ज़्यादा वोट्स मिलेंगे, और वो आप सभी लोग वोट करते हो, जिस एप्लीकेशन के लिए ज़्यादा वोट्स मिलेंगे उन एप्लीकेशन के को pi network अप्रोच करता है कि हाँ आपने इस चीज़ के बारे में बात की थी, इस डेवलपर ने बात की थी और आपकी जो एप्लीकेशन है उसको क्वालिफाई किया जाता है, आप इस वाली एप्लीकेशन को बना सकते हो और हमें दे सकते हो, हम आपको जितना आपका मतलब चार्जेस होते हैं हम वो आपको पे करेंगे। तो ये उसी लिए बनाया जाता है पोटेंशियल एप्लीकेशंस की आने वाले टाइम के अंदर वो चीज़ें आपके यूज़ के लिए हो, क्योंकि वो आपकी ज़रूरत के हिसाब से है। और जो पांचवी चीज़ है ईजी एक्सेसिबिलिटी। यहाँ पे सारी चीज़ें मतलब आपको ईजिली देखने को मिलेगी, जिस तरीके से pi एन एफ टी की बात करता है, वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो की बात करता है, मेटावर्स हो गया, और भी डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ की बात करता है। जो लोग मान लो अच्छे से पढ़े लिखे नहीं है, जिनको प्रॉपर नॉलेज नहीं है किस तरीके से फाइनेंशियल में इन्वेस्टमेंट की जाती है, किस तरीके से ये टेक्नोलॉजीज़ काम करती है, तो उन सभी के लिए ये बहुत ही ईजी होगा। इसी वजह से pi network की जो ग्रोथ है वो तेज़ी से इसीलिए बढ़ रही है क्योंकि वो हर कोई इंसान इस चीज़ को ईजिली एक्सेसिबल कर सकता है। क्योंकि इंडिया के अंदर जब यू पी आई वगैरह आया था, जब व्हाट्सएप वगैरह आया था, तो सबके लिए बहुत टफ था, चलाएं कैसे चलाएं कैसे, क्योंकि उससे पहले किसी ने चलाया नहीं था। जब चीज़ें हमारे पास आती हैं, हम हाथ पैर मार के कैसे ना कैसे करके वो चीज़ सीख लेते हैं, और वो सीखते तभी हैं क्योंकि वो बहुत ईजी तरीके से फॉर्मेट की जाती है। क्योंकि यार कोई भी चीज़ डिफिकल्ट तरीके से फॉर्मेट की जाएगी तो कोई भी वहाँ पे एंटर करना पसंद नहीं करेगा। सेम चीज़ यहाँ पे बात की जाती है Simple participation method attraction users, creating a large community and increasing demand for Pi coin. तो यहाँ पे सब चीज़ों को बहुत ईजी किया जाता है और उसके साथ इस वजह से लोगों में इसकी डिमांड बढ़ेगी और ऑटोमेटिकली जो इसका वैल्यूएशन है, जो इसकी पावर है, वो दोनों बढ़ने शुरू हो जाएगी। तो अब हम बात करते हैं ऑफिशियल लॉन्चिंग के बारे में। जिस तरीके से ट्विटर पे pi network आज के दिन ट्रेंडिंग कर रहा है, तो कहीं ना कहीं अब आप सभी को बहुत ही जल्द, मतलब कुछ ही महीनों के बाद आप सभी को ऑफिशियल लॉन्चिंग देखने को मिल सकती है। बट आप एक चीज़ माइंड के अंदर हमेशा क्लियर रखो, जब के वाई सी सही तरीके से सबकी हो जाएगी तभी ये चीज़ें पॉसिबल हो पाएंगी। और आज के दिन स्पेशल इसीलिए हो जाता है क्योंकि आज के दिन बहुत सारे लोगों ने MAINNET को लेके बहुत ज़्यादा ट्वीट्स किए हैं, रीट्वीट्स किए हैं और ऑल ओवर the world हर एक कंट्री के अंदर ये ट्रेंडिंग कर रहा है और बहुत जल्द आप सभी को ये देखने को मिल सकता है। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलता है नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।